नमस्ते मेरे प्यारे दोस्तों, कैसे हैं? उम्मीद करती हूँ बहुत अच्छे होंगे। ईश्वर की दया आप सभी पर बरसती रहे, मेरी ईश्वर से ही प्रार्थना है और आप लोग भी थोड़ा सा प्रार्थना मेरे लिए भी करते रहिएगा। Thank you so much. आज का टॉपिक मेरा वाकई में बहुत ज़रूरी टॉपिक है। हालांकि मैं अपनी समझ से रोज़ ही ज़रूरी टॉपिक लेके आती हूँ, लेकिन सच में आज का टॉपिक जो है बहुत ही ज़रूरी है। उम्मीद करती हूँ कि ज़रूर सुनेंगे और हमारे जेंट्स भाई लोग, दोस्त लोग, मित्र लोग ज़रूर सुनिएगा please. I request to you everyone, please, thank you so much. <clears throat> खैर, बात को आगे बढ़ाते हैं। <clears throat> आज का टॉपिक मेरा ये है कि हम ये कह देते हैं कि देखिए, टॉपिक मैं बाद में बताऊंगी, बहुत ही ज़रूरी है, लेकिन उससे पहले कुछ और भी कहना चाहती हूँ। हम अपनी बीवी से कहते हैं, मतलब जेंट्स की बातें कह रही हूँ, हमारे हस्बैंड ये कहते हैं कि हम अपनी बीवी से बहुत प्यार करते हैं, हम अपनी वाइफ से बहुत प्यार करते हैं। हर हस्बैंड ये बात कहता है अपनी वाइफ के मुंह पे, अपनी वाइफ के सामने, वाकई में करता है, क्योंकि दूसरा कोई नहीं उसकी ज़रूरतों को पूरा करता है, उसकी इच्छाओं को पूरा करता है, उसके हर बुरे वक्त पे, अच्छे वक्त पे और कोई दूसरा नहीं साथ देता है, उसका हस्बैंड ही साथ देता है, नो डाउट। लेकिन क्या इतना काफ़ी है? इतना काफ़ी होता है एक औरत के लिए? हालांकि कुछ औरतों की डिमांड तो इतनी ज़्यादा होती है कि पूरी नहीं करी जा सकती है शायद, लेकिन बहुत सारी औरतें हैं बस इतना सा चाहती हैं। पता है आप लोगों को क्या चाहती हैं? वो ये चाहती है कि हमसे प्यार तो करते ही हैं, लेकिन उससे भी ज़्यादा मुझे उनके भरोसे की ज़रूरत है, उनके विश्वास की ज़रूरत है। तो क्या हर हस्बैंड ये काम करता है? मुझे नहीं लगता है। एक्चुअली मैं बिना वजह के कोई बात नहीं कहती हूँ। आज का टॉपिक मेरा इस टॉपिक पे है, जैसे जितनी लेडीजें हैं यूट्यूबर हैं, जो यूट्यूब बनाती हैं या मतलब वीडियो बनाती हैं, यूट्यूबर हैं, उनके हस्बैंड ने इतनी छूट तो दे दी कि जाओ अच्छा बनाओ, कोई दिक्कत नहीं है। दिक्कत तब होती है जब गैरों से ज़्यादा अपने उंगली उठाते हैं और अपनों से ज़्यादा अपना हस्बैंड, तब दिक्कत होती है। उंगली उठाने का मतलब ये नहीं है कि आप मेरे चरित्र पे उंगली उठा रहे हैं, कतई नहीं है मेरे ये कहने का मतलब। लेकिन कहने का मतलब ये है कि अगर हम किसी भी कार्य में आगे बढ़ते हैं तो हमको रुकावटें बहुत मिलती हैं, रुकावटें हमारे रास्ते में बहुत आती हैं। तो इसका ये मतलब नहीं है कि हमने कहा है उन रुकावटों को आने के लिए, चाहे वो किसी भी प्रकार का हो। जैसे यूट्यूब पर अच्छे और बुरे हर दोनों प्रकार के लोग हैं, अच्छे और बुरे हमारी लाइफ में भी हैं, अच्छे और बुरे रास्ते में भी मिलते हैं, मतलब हर जगह अच्छाई और बुराई दोनों है। तो हम क्या करते हैं, बुराई को लेके चलते हैं साथ में कि अच्छाई को लेके चलते हैं साथ में, या फिर हमने उस बुराई को कहा था आओ मेरे साथ। तो आज का टॉपिक मेरा ये है कि जैसे लोग भाई अब हमने अगर वीडियो बनाना शुरू किया, वॉच टाइम हमारे नहीं पूरे हुए हैं, तो लोगों ने कहा कि लाइव आने से वॉच टाइम पूरा होगा। तो लाइव आए। लाइव में आने के बाद ये एहसास होता है कि यहाँ कितने गंदे लोग भरे हैं। अच्छे तो हैं, अच्छों के साथ साथ कितने गंदे लोग हैं। और उन गंदों के बीच में जो अच्छे लोग आते हैं ना, उनके लिए कितने दिल से दुआएँ निकलती हैं, ये तो ईश्वर ही जानेगा, मैं जानूँगी, क्योंकि मैं करती हूँ वो काम। मेरे साथ हो चुका है, मैं लाइव आई, मेरे साथ बहुत गंदे लोग आए पेश। ऐसा नहीं है, बहुत सारे लोग ऐसे ऐसे शब्द बोले जो कहने से पहले दस बार सोचा जाएगा, वो लिख के हमसे पूछ रहे हैं, आप ये पहनती हैं, आप वो पहनती हैं, आप ऐसे रहती हैं, आप पीरियड आती हैं, यहाँ तक के सवाल मुझसे पूछे गए। तो क्यों नहीं आते हैं भाई? हम नहीं आते तो उन जैसे नालायकों को पैदा कैसे करती हैं औरतें? अगर औरतें पीरियड नहीं आएँगी तो उन जैसे नालायकों को पैदा कैसे करेंगी? मैं उन हस्बैंड से कहना चाहती हूँ कि मैंने क्या कहा था कि मुझसे ऐसे पूछो? मैंने कहा था नहीं ना। तो हम, हमारे कहने का, मैंने अपने हस्बैंड से बताया, मुझे गर्व है कि मैंने love marriage करी है और मुझे इस बात का उससे भी ज़्यादा गर्व है कि मेरे इतने अच्छे हस्बैंड हैं। लोग कहते हैं love marriage करना गुनाह है। गुनाह नहीं होता है। अगर अच्छा जीवन साथी मिल जाए तो गुनाह नहीं होता है। अगर दोनों एक दूसरे के साथ समझ बूझ के चले तो गुनाह नहीं होता है, चाहे love marriage हो चाहे अरेंज मैरिज हो। पति पत्नी एक दूसरे के साथ जीवन भर रहते हैं, पूरा परिवार रहता है लेकिन निभाता है खाली पति पत्नी का रिश्ता एक दूसरे के साथ पूरी जिंदगी भर, अगर निभता है तो। तो समझ के बूझ के निभाने में ही हम लोगों की भलाई है। तो औरतें जहाँ दस बातें बर्दाश्त करती हैं, क्या आदमी को उन पर भरोसा नहीं होना चाहिए? हमारे हस्बैंड ने तुरंत कहा, मुझे बहुत खुशी हुई, मुझे बेहद खुशी हुई। मैंने कहा कि मैंने सर उन्होंने ऐसे ऐसे आया था वो और ऐसे बोला, मैंने ऐसे बोला, मैंने गलत बोला? उन्होंने कहा इसमें गलत क्या बोला तुमने, बिल्कुल सही बोला। क्या तुमने कहा था उससे आने के लिए? क्या तुमने कहा था उससे पूछने के लिए? मुझे बहुत खुशी हुई। लेकिन बहुत सारी बहनें हमारी हैं जो इस बात से डर जाती हैं कि हमारे हस्बैंड हमारे ऊपर गुस्सा करेंगे। तो मैं उन हस्बैंड लोगों से, उन पतियों से, उन पति देव महाशय से रिक्वेस्ट करना चाहती हूँ, मेरी हाथ जोड़ करके रिक्वेस्ट है कि इसमें पत्नी की कोई गलती नहीं। अगर हमारी लाइफ में कोई गंदा आ रहा है तो गंदा चला जाएगा, आया है जाएगा, लेकिन आपको अपनी बीवी पे भरोसा होना चाहिए, आपके अपनी पत्नी पे भरोसा होना चाहिए। अगर आप अपनी पत्नी को किसी चीज़ के लिए मना कर रहे हैं कि ये आदमी कैसे आ गया, कैसे कर रही हो, कैसे क्या कर रही हो, तो यहाँ आपकी गलती हुई सर। एक्चुअली गलती इसलिए हुई क्योंकि अगर आपने परमिशन दिया है किसी भी काम को करने के लिए कि हाँ तुम यूट्यूब करो, यूट्यूब बनाओ, वो अपनी सभ्यता अपनी मर्यादा नहीं भूली है, उन्होंने नग्नता नहीं दिखाई है, उन्होंने अपने कपड़े नहीं वो खोल के दिखाए हैं कि हाँ चलो मैं ऐसे बना रही हूँ मेरे व्यूज आए। वो अपनी मर्यादा में रह करके वीडियो बना रही हैं। अगर लाइव में कोई भी गंदा बंदा आता है तो उसमें एक परसेंट भी उस लेडीज की गलती नहीं है सर। इस बात को आप लोग क्यों नहीं समझते हैं?
हालाँकि ये बात सब पे नहीं लागू होती है, कुछ लोगों पे लागू होती है। उसमें से एक मेरे हस्बैंड हैं, उन्होंने कहा कोई दिक्कत नहीं भाई, अगर अच्छा आ रहा है, बुरा आ रहा है, तो अगर दो बुरे आ रहे हैं तो दस अच्छे आ रहे हैं। उन दस अच्छों को देखो कि हाँ हमारे साथ दस अच्छे जुड़े हुए हैं हर जगह। भाई लड़की जब सोलह साल की होती है तो ही उससे अच्छे बुरे दोनों लोग मिलने लगते हैं। वो हमारे ऊपर डिपेंड करता है कि हम क्या ले रहे हैं। हमारे ऊपर ये है होना चाहिए, हमको खुद पे भरोसा होना चाहिए, तो हमको अपने आप पे भरोसा है। लेकिन अगर यही बात हमारे पतिदेव ने ऐसे कहा होता, कैसे लाइव करती हो, कैसे कैसे लोग आ जाते हैं, तो मेरा मनोबल इस तरह से नहीं होता, मेरा मनोबल भी टूटता। लेकिन मेरे हस्बैंड ने मेरा सपोर्ट किया, उन्होंने कहा कि कोई दिक्कत नहीं भाई, तुम्हारी क्या गलती है इसमें। और लाइव में बोलने के पीछे सिर्फ इतना मकसद होता है कि हमारी बहुत सारी बहनें हैं जो डर के मारे लाइव करना छोड़ देती हैं। वो उस आदमी से नहीं डरती हैं, उस व्यक्ति से, उस गंदे व्यक्ति से नहीं डरती हैं, क्योंकि उनको पता है वो गलत नहीं है। लेकिन वो अपने परिवार से डरती हैं, अपने घर वालों से डरती हैं, अपने रिश्तेदारों से डरती हैं। रिश्तेदार हमारे रोटी पे नमक रखने आए चाहे ना आए, लेकिन अगर इतनी सी कमी पा गए तो दौड़ के आएँगे बताने कि हाँ तुमको ऐसे वो बंदा कह रहा था। ये करने जरूर आते हैं रिश्तेदार। लेकिन हम ये पूछना चाहते हैं, ये कहना चाहते हैं, जो रिश्तेदार हमारे वक्त पे काम नहीं आ रहा उस रिश्तेदार की बात पे हम क्यों जाएं? हमको अगर फर्क पड़ना चाहिए तो इस बात से फर्क पड़ना चाहिए कि हमारे हस्बैंड हमारे साथ हैं या नहीं हैं। अगर वो हमारे साथ हैं तो हमको बेहद खुशी मिलती है, अगर हमारे साथ नहीं है तो हमारे लिए बड़े दुख की बात है कि हम इतने अच्छे होने के बाद भी हमारा हस्बैंड हमारा साथ नहीं दे रहा। इस बात की तकलीफ है। मैं बिना वजह कोई बात नहीं कहती हूँ। हम आप लोगों से रिक्वेस्ट करते हैं कि अगर हमारी किसी भी बात का बुरा लगा हो तो हम माफ़ी चाहते हैं, लेकिन हमारे कहने का सिर्फ इतना मतलब है कि उस लेडीज़ की कोई गलती नहीं है जो लेडीज़ यूट्यूब पर काम कर, कोई ऑफिस में जा कर के काम कर रहा है, कोई बाहर जाके काम कर रहा है, कहीं ना कहीं हर जगह लेडीजें काम कर रही हैं, हर जगह अच्छे बुरे लोग होते हैं। इसका मतलब ये नहीं है कि वो नौकरी छोड़ देगी, बिल्कुल नहीं छोड़ेगी। लेकिन हम आप लोगों से फिर से रिक्वेस्ट करते हैं, प्यारे प्यारे हस्बैंड लोग हमारी बहनों के, उनका सपोर्ट करें, क्योंकि सबसे पहला सपोर्ट हस्बैंड का होता है। अगर हस्बैंड साथ दे तो कोई दिक्कत नहीं, कोई कठिनाइयाँ हम बड़ी से बड़ी मुश्किलों को पार कर सकते हैं। जैसे बीवी साथ देती है तो पति बाहर से आता है, चाहे चार पैसा लेके आए चाहे दस पैसा लेकर के आए, अगर पत्नी अच्छी है, कोई किसी चीज़ के लिए लड़ाई झगड़ा नहीं कर रही तो पति बड़े सुकून से जीता है। ठीक उसी प्रकार से अगर पत्नी कुछ कर रही है और पति अगर उसका साथ देगा तो पत्नी को भी बड़ा सुकून मिलेगा, बड़ी खुशी मिलेगी। उम्मीद करती हूँ आप लोगों को वीडियो पसंद आएगी। Thank you so much. Video बहुत लंबी हो गई, माफ़ी चाहते हैं, लेकिन प्लीज़ आप लोग वॉच ज़रूर करिएगा। उम्मीद करती हूँ करेंगे ज़रूर। Thank you so much, bye bye. अपने परिवार के साथ खुश रहिए, मस्त रहिए और एक दूसरे पर भरोसा बनाए रखें, ऐसी उम्मीद लेकर के ये वीडियो बनाई हूँ। आशा करती हूँ सुनेंगे ज़रूर। Thank you so much, bye bye, take care.